आजा रात होने आई मौसम ने लिए अंगड़ाई चलो भाई एकदम रेडी हैं एकदम तयार हैं ठंड भी अलहंगदुल्ला अच्छी है यहांपर हुमारे नभी का देश है मुबारक देश है माशाला यहांके ठंड में भी सुकून है बस अब निकलना है देखना है क्या होता है आगे और हमारे एक दोस्त तबसुन का इंतिजार कर रहा हूं वो आ जाए उनको लेकर साथ में चलते हैं बारिज भी हलकी रकी सी हुई है और आस्ते भी काफी गीले हैं इस गीलेपन को देखकर कुछ याद आ गया है खैर वैसे हमारे देश जो कानून है वो बहुत अलग है यहां के कानून बहुत बहुत ही अलग होते हैं बिना लाइसेंस के अगर मैं गाड़ी लेकर जा रहा हूं और मुझे पकड़ लिया कम से कम हजार रियल का मुखालफा तो कहीं नहीं गया मतलब हमारे इंडिया का हो गया 21,000 रुपय है इसल चलते हैं दीरे दीरे इंशालला कदमों को बढ़ाते हैं पहुंसते हैं स्कूल की तरफ चले भाई अलंदुल्ला सही सलामत आ चुके हैं हम लोग देखते हैं अब एक्जाम कैसा जाता है यह रहा है स्कूल देख लीजे इसके बाद इंशालला बात करते हैं आगे क्या होता है